दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत anvira education के youtube channel पर और मैं संपत लीड आप सभी के लिए इस वीडियो के अंतर्गत तीन नई भर्तियों की विज्ञप्ति लेके हाजिर हो चुका हूं। आशा करता हूं आपके लिए ये वीडियो जो है हेल्पफुल होगा और आने वाले एग्जाम की दृष्टि से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो के लास्ट में मैं कुछ अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में भी बात करने वाला हूँ, तो आप इसी प्रकार की नई वैकेंसीज की अपडेट प्राप्त करना चाहें तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो आज के वीडियो के अंतर्गत सबसे पहले जिस वैकेंसी की हम बात करने वाले हैं वो है आपके बीएसएफ के अंतर्गत जो है रिलीज की गई है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अंतर्गत, जिसमें आ, आ, post of constable tradesman male और फीमेल दोनों के लिए है, जिसमें male and female Indian citizen for filling up the. अब देखिए यहाँ पर आपके पास टोटल पोस्ट आ गई यहाँ पर आपके, जिसमें 1220 जो पोस्ट है वो है मेल के लिए और चौंसठ वैकेंसी फीमेल कैंडिडेट के लिए है। जो सैलरी है वो लेवल सेवन सीपीसी के अनुसार इक्कीस हजार सात सौ से लेकर उनसत्तर हजार सौ रुपये तक का पेमेंट मिलेगा आपको लेवल थ्री का, ठीक है। बाकी जो भी अलाउंस है वो सारे के सारे इसके अंदर भी जो है आपको अलाउ रहेंगे, जो भी इसके अंदर फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उनके लिए। एग्जामिनेशन फीस वगैरह यहाँ पर दे रखी है आपके candidate belong to you are, ठीक है, आपके general EWS OBC category applying for the post shall have to deposit hundred rupees, ठीक है। तो सौ रुपये का आपके रहेगा और इसके साथ आपके सैंतालीस रुपये बीस रुपये सैंतालीस रुपये और बीस पैसे का अलग से सर्विस चार्ज भी आपके जो है इसके अंतर्गत लिया जाएगा। बाकी देखिए जो भी अदर कैंडिडेट है और जो भी फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए फीस यहाँ पर जो है एग्जाम रखी गई है, कोई भी फीस देने की यहाँ पर आपकी जरूरत नहीं है। एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पर सारे दे रखे हैं, राजस्थान के अंतर का भी यहाँ पर आपको दे रखा है। तो जो भी इसके अंदर अप्लाई करना चाहें वो अपना एग्जाम सेंटर जो है इसके अंदर चेक करें, उसके बाद जो है अपने फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। राजस्थान के अंतर्गत देख लीजिए आपके जयपुर जोधपुर के अंतर्गत आपके मंडोर रोड जोधपुर के अंतर्गत frontier H Q B S F Rajasthan के जो सेंटर है वहां पर आपका इसका एग्जाम होने वाला है। अठारह से पच्चीस साल के युवा इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी कंप्लीट पीडीएफ अभी आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। ये हाइट लिमिट वगैरह सारा कुछ आप इसके अंदर चेक कर सकते हैं। एग्जामिनेशन स्कीम भी इसके अंदर दे रखी है आपके, ठीक है। सौ नंबर का क्वेश्चन रहेगा और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का इसके अंतर्गत रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम सेकंड वैकेंसी की, जो कि है आ रही है आपके यंत्र इंडिया लिमिटेड के अंतर्गत। यंत्र इंडिया लिमिटेड के अंतर्गत जो है ये वैकेंसी रिलीज की गई है, जिसके लिए आप अगर अप्लाई करना चाहें तो सत्ताईस फरवरी से लेकर अट्ठाईस मार्च तक इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर जो आपके एक्स आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होगी वो आपके इसके बेस पर जांच होगी, जिसमें नॉन आईटी कैटेगरी भी इसके अंदर भर सकते हैं, जो कि आपके कम से कम जो है दसवीं पास होने चाहिए पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में। और अगर आप आईटी कैंडिडेट हैं तो आपके पास एनसीवीटी या एससीवीटी का जो है सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है भाई। जो भी इसके अंदर अप्लाई करते हैं तो वो इसके हिसाब से करेंगे। बाकी आप यंत्र Yantra India dot C O dot in पर जाके जो है करियर वाले सेक्शन में इसको क्लिक करके अप्लाई नाउ पर जो है इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं।
बाकी परसेंटेज आपके दे रखे हैं इसके अंदर मोड ऑफ सिलेक्शंस में, अगर ए प्लस है तो आपके नब्बे से सौ के बीच में रहेगा, पंचानवे प्रतिशत का आपके परसेंटेज इसके अंदर रहेगा। इस प्रकार से नंबर का रेंज इसके अंदर दे रखा है और उसके कितने परसेंटेज आपको इसमें मिलने वाले वो दे रखे हैं। और यहाँ पर आपके स्टाइपेंड दिया हुआ है, नॉन आईटी है तो छः हज़ार रुपये रहेगा और एक्स आई टी तो है आपके लिए सात हज़ार रुपये इसके अंदर स्टाइपेंड आपको दिया जाएगा। बाकी टर्म्स और कंडीशंस आप सारी इसके हिसाब से आप देख सकते हैं। पेमेंट ऑफ फीस जो है वो आपके दो सौ रुपये जो है जनरल और ओबीसी के लिए, S C S T transgender या जो भी फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए सौ रुपये इसके अंतर्गत प्लस जीएसटी भी इसके अंतर्गत रखा हुआ है। आगे बढ़ते और बात करते हैं तीसरी वैकेंसी की, जो कि आपके आ रही है MP power generation company limited के अंतर्गत, जो कि है आपके जूनियर इंजीनियर की। ठीक है, requirement of various cadre in state power of sector company जो of MP on regular and contract, regular और कॉन्ट्रैक्ट दोनों बेसिस पर इसके अंदर वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही है। तो देखिए पहला असिस्टेंट इंजीनियर की है इसके अंतर्गत, जो कि आपके ट्रेड्समैन टेक्निकल इलेक्ट्रिकल का है, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का है, अकाउंट ऑफिसर फाइनेंस का है, आपके फायर ऑफिसर है, लॉ ऑफिसर है, शिफ्ट केमिस्ट है, मैनेजर है, आपके जूनियर इंजीनियर है, जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के है, जूनियर इंजीनियर आपके प्लांट ट्रांसमिशन और टेक्निकल की इसके अंदर आपके हैं, और जूनियर इंजीनियर सिविल की इसके अंदर आपको पोस्ट है देखने को मिलने वाली है। पोस्ट है अच्छी खासी इसके अंदर आपको मिलेगी। टोटल 440 पोस्टों पर वैकेंसी इसके अंदर है और जो कॉन्ट्रैक्ट है वो आपके चार सौ तिरपन पोस्टों पर इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, दोनों को मिला के चार सौ तिरपन है। बाकी कुछ एक जो है पोस्ट है इसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट है, बाकी मैक्सिमम जो वैकेंसी है वो रेगुलर बेसिस पर आपको इसके अंदर दी जा रही है। ठीक है, तो इसके अंतर्गत भी जो है आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपका शॉर्ट लिस्टेड जो है इसके अंदर किया जाएगा आपको, उसके बाद में जो आपको आगे का प्रोसेस जो है दिया जाएगा। छः सौ रुपये का इसके अंतर्गत फीस रखा गया है S C S T O B C के लिए, और यहाँ पर आपके जो है बारह सौ रुपये का जनरल के लिए यहाँ पर जो है फीस रखा गया है। ठीक है, बाकी इसके अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहें तो चौबीस फरवरी से लेकर सोलह मार्च तक इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप M P P G C L dot M P dot government dot in की साइट पर जाके जो है इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा बात करते हैं साथियों आपके rpsc के द्वारा जो है मार्च माह में, तो मार्च माह के एंडिंग में या अप्रैल फर्स्ट वीक में जो है प्रोग्रामर भर्ती जो है अब आपके रिलीज होने जा रही है, जो कि लगभग आपके 250 पोस्ट से जो है 200 से लेकर 250 पोस्ट के अंडर जो है बताई जा रही है। इसके अलावा संस्कृत डिपार्टमेंट भर्ती को लेकर भी कई सारे साथियों का जो है मैसेज आ रहा है, तो उसके ऊपर अभी ये हाल फिलहाल ये अपडेट मिल पा रही है कि उसके जो नियम है वो सारे तय हो चुके हैं। अब जो है एजेंसी तय होगी, उसके बाद ये वैकेंसी जो है रिलीज की जाएगी। वैसे जहां तक मैं अपना मानता हूं तो मेरी राय में जो है अगर ये वैकेंसी rpsc को मिलती है तो बहुत ही अच्छा रहेगा। आपका जो है रुझान किस वैकें मतलब इसको किस एजेंसी को लेकर देना चाहिए, तो आप जरूर अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। इसके अलावा केंद्रीय विद्यालय संगठन के अंतर्गत जिन साथियों के 120 से 130 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो उनका सेफ स्कोर में सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। और एनवीएस और केवीएस तथा डी ट्रिपल एसएसबी के अंतर्गत कई सारे साथियों का मैसेज था कि क्या नई वैकेंसी और भी आएगी, तो बिल्कुल नई वैकेंसी आपको इसके अंतर्गत देखने को मिल सकती है इस ईयर के एंडिंग से पहले पहले। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।